ये मैंने स्पीच बोली थी एक बार स्कूल में, मेरे को भी याद है तो यही सुना रहा हूँ, छोटी सी। कि आजादी की कभी शाम नहीं होने देंगे, शहीदों की कुर्बानी बदनाम नहीं होने देंगे। बची हो अगर एक बूंद भी गरम लहू की, तब तक भारत माँ का आंचल नीलाम नहीं होने देंगे, नीलाम नहीं होने देंगे। कि याद करो, याद करो तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस का वो दिन। इसी दिन लाहौर की जेल में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, गौरी सरकार ने निर्धारित समय से पहले ही भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी के फंदे पर चढ़ा दिया था और उनके शव को सतलुज नदी के किनारे मिट्टी का तेल डालकर आग के हवाले कर दिया था। इस घटना ने देश में क्रांति की जलती हुई आग में घी डालने का काम करा। चारों ओर वंदे मातरम की आवाजें आने लगी, हर तरफ आजादी के जयघोष गूंजने लगे। तब सभी देशवासियों ने अंग्रेजों को ललकारते हुए कहा था कि अंग्रेजों, भारत के वीर सपूतों ने ललकारा है, ललकारा है, अंग्रेजों भारत छोड़ो, भारत देश हमारा है, भारत देश हमारा है। अनेकों को फांसी पर चढ़ा दिया गया, अनेकों को काले पानी, आजीवन कारावास जैसी कठोर सजाएं दी गई, लेकिन इससे हमारे देशभक्तों का जज्बा कम नहीं हुआ, अपितु उनकी देश के लिए देशभक्ति की भावना और उग्र हो गई। जिस चोले को पहन शिवाजी खेले अपनी जान पे, जिसे पहन झांसी की रानी मिट गई अपनी आन पे, आज उसी को पहन के निकला हम मस्तों का टोला, मेरा रंग दे बसंती चोला, मेरा रंग दे बसंती चोला। Thank you.